असमान वर्ग अंतराल के लिए आयत चित्र अब हम एक अलग इस्थिती पर विचार करते हैं यहाँ एक कक्षा में विज्ञान विशय में सौ अंकों में से विद्यार्थियों के प्राप्तांक इस प्रकार है सार्णी क्रमांक साथ शूनि से बीस अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या आठ है बीस से तीस अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या दस है तीस से चालिस अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या बोरह है 40-50 अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या 10 है 50-60 अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या 9 है 60-70 अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या 11 है सत्तर और उससे अधिक अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या 9 है दी गई साणी से इस पस्ट है कि 20 से कम अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या 8 एवं 70 और उससे अधिक अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या 9 है यहां आकड़े विभिन्न माप वाले वर्ग अंतराल में दिये गये हैं प्रथम वर्ग अंतराल की माप 20, अंतिम की 30, तथा 6 अंतराल की 10 है अब कोई विद्यार्थी इस सार्णी का आयद चित्र इस प्रकार बनाता है, क्या यह आयद चित्र ठीक है? यहां वर्ग अंतराल असमान है, तो हमें आयद चित्र बनाते समय उन्हें समान वर्ग अंतराल में बदलना पड़ेगा जैसे प्रतम वर्ग है तु जब वर्ग अंतराल 20 है तो आयत की लंबाई 8 है इसलिए वर्ग अंतराल 10 है तो आयत की लंबाई बराबर 8 बटे 20 गुरिद 10 बराबर 4 है इसी प्रकार अंतिम आयत का वर्ग अंतराल 30 है तो आयत की लंबाई बराबर 9 बटा 30 गुरिद 10 बराबर 3 होगी वशेश वर्ग का अंतराल 10 ही है तो हमें कोई परिवर्तन करने की आशकता नहीं है अता हम किसी बे आयत की लंबाई निम्न तरीके से बदल सकते हैं आयत की लंबाई बराबर 12 बरत बटा वर्ग की चोड़ाई गुरित वर्ग की निम्न तम चोड़ाई इस प्रकार हमें प्रतीक स्थिति में 10 वर्ग अंतराल पर आयत की लंबाई प्राप्त हुई अता परवर्तित लंबाई वाला सही आयत चित्र इस प्रकार होगा बहुलक निर्धारण की बिंदू रेखी विधी ग्रेफिकल मेथेट टू लोकेट मोड आयच चित्र के माध्यम से असमावेशी अपवर्जी वर्ग के आंकणों के लिए बहुलक का निर्धारण भी किया जाता है जैसे सानिक रमांग आठ शूनि से दस वर्ग की आवरत्ती तीन है दस से बीस वर्ग की आवरत्ती पाँच है बीस से तीस वर्ग की आवरत्ती साथ है तीस से चालिस वर्ग की आवरत्ती चार है चालिस से पचास वर्ग की आवरत्ती तीन है पचास से साथ वर्ग की आवरत्ती एक है चरण एक, दिये गए आंकणों से आयत चित्र बनाईए चरण दो, सबसे अधिक उचाई वाले आयत को बहुलक वर्ग का आयत माना जाता है बहुलक वर्ग के आयत के उपरी बाएं कोने को, उसके अगले आयत के बाएं कोने से मिलाईए इसी प्रकार बहुलक वर्ग के आयत के उपरी दाएक होने को इससे पहले आयत के उपरी दाएक होने से मिलाईए चरण तीन चरण दो में दिखाई गई दोनों मिलान रेखाएं जिस बिंदू पर कटती है उस बिंदू से एक सक्ष पर लंब खीचिए चरण चार लंब रेखा एक सक्ष को जिस बिंदू पर काटती है वह बहुलक का मान होता है यहां यह मान 24 प्राप्त हो रहा है अता आकणों के बहुलक का मान 24 होगा